Hello everyone, welcome back to Arnika creative idea. आप सभी को मेरा प्यार भरा नमस्कार। फ्रेंड्स, पिछले हफ्ते मैंने जो विंटर प्लांट शॉपिंग पर वीडियो बनाया था उसमें आधे प्लांट को दिखाए थे और आज मैं आपको उसके पूरे प्लांट शॉपिंग को दिखाऊंगी। फ्रेंड्स, इस वीडियो में मैं आपको अपने प्लांट के परचेस किए हुए प्राइस और उसकी केयर किस तरह से करें इसके बारे में बताऊंगी।
वीडियो को शुरू करने से पहले फ्रेंड्स, मेरा आपसे रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल बटन को ज़रूर दबाएं ताकि आगे आने वाले वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। तो चलिए हम अपने वीडियो को शुरू करते हैं।
फ्रेंड्स, ये देखिए, ये मैंने अपराजिता के प्लांट को परचेज़ किया है। इसका प्राइस थर्टी रुपीज़ है और ये वाइट अपराजिता का प्लांट है। इसमें फ्लावरिंग जो होगी वो वाइट कलर की होगी और इसके पर्पल अपराजिता के प्लांट मेरे पास पहले से ही हैं, इसलिए मैंने ये वाइट अपराजिता प्लांट परचेज़ किया। बात करते हैं इनकी केयर की, तो फ्रेंड्स ये प्लांट आप आउटडोर में रखिए क्योंकि इन्हें बहुत ही अच्छे धूप की ज़रूरत पड़ती है। और इनके सॉइल को तैयार करने के लिए आप किसी भी तरह के सॉइल को लीजिए, ये हर तरह के सॉइल में लग जाते हैं। फ्रेंड्स, जब भी आप इसका सॉइल मिक्स तैयार करिए तो उसमें कंपोस्ट खाद या वर्मी कंपोस्ट का ज़रूर यूज़ करिए, जिसके यूज़ से ये और भी अच्छे से ग्रोथ करेगा। अब बात करते हैं हम इनकी वाटरिंग की, तो फ्रेंड्स समर टाइम में आप इसमें सुबह और शाम दोनों टाइम वाटरिंग कर सकते हैं। अभी विंटर टाइम है तो आप इसमें दो से तीन दिन में वाटरिंग करिए तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। तो फ्रेंड्स, अब मैं आपको अपने नेक्स्ट प्लांट को दिखाती हूँ। फ्रेंड्स, ये देखिए, ये हमारा कोलियस का प्लांट है जिसे मैंने ट्वेंटी रुपीज़ में परचेज़ किया है। ये बहुत ही प्यारा प्लांट होता है। फ्रेंड्स, इसकी तीन वैरायटी मेरे पास ऑलरेडी है। ये फ्लावरिंग तो नहीं करते पर इनकी लीफ इतनी प्यारी लगती हैं कि ये अपने आप ही पूरे पॉट को बहुत ही खूबसूरत बना देते हैं। और फ्रेंड्स, ये विंटर में बहुत ही अच्छा चलता है, तो इस प्लांट को आप ज़रूर परचेज़ करिए। इसकी मिट्टी की बात करें तो इसको आप किसी भी तरह की मिट्टी में लगाइए, बट उसमें थोड़ा रेत मिला दीजिए और कोकोपिट को भी यूज़ कर सकते हैं, तो इनके लिए बेस्ट रहेगा। फ्रेंड्स, इस प्लांट को आप इंडोर या आउटडोर दोनों ही जगहों पे रख सकते हैं। अगर आप इसे इंडोर रख रहे हैं तो वहाँ पे कम से कम दो से तीन घंटे की इसको धूप मिलनी चाहिए, बट अगर आप इसे आउटडोर रख रहे हैं तो वहाँ ये थोड़ा कम धूप के एरिए में रखिएगा जहाँ पे हल्की धूप आती हो। कोलियस के प्लांट की हम केयर किस तरह से करें इसका वीडियो मैं पहले भी बना चुकी हूँ, जिसका लिंक मैं अपने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी। और फ्रेंड्स, अब हमारा नेक्स्ट प्लांट है, ये देखिए, ये बहुत ही प्यारा पर्पल स्वीट पोटैटो वाइन का प्लांट। ये मैंने सिक्सटी रुपीज़ में परचेज़ किया है और ये बहुत ही प्यारा प्लांट होता है।
इसकी लीफ बिल्कुल पर्पल कलर के होते हैं, इस वजह से ये प्लांट मुझे बहुत ही प्यारा लगता है। तो फ्रेंड्स, अगर हम बात करें इनके सॉइल मिक्स की तो इसमें आप कोकोपिट और वर्मी कंपोस्ट का यूज़ करिए तो ज़्यादा बेस्ट रहेगा। और इसके अलावा आप इसकी मिट्टी में थोड़े से बोन मिल का भी यूज़ कर सकते हैं, जिससे ये और भी अच्छे से ग्रोथ करेगा। और फ्रेंड्स, ये एक वाइन प्लांट है तो आप इसे हैंगिंग के लिए भी यूज़ कर सकते हैं। ये बहुत ही अच्छा हैंगिंग प्लांट है। और अब हम बात करते हैं इनमें वाटरिंग की, तो फ्रेंड्स आप इसमें विंटर टाइम में हर दूसरे दिन वाटरिंग कर सकते हैं और समर सीज़न में आप इसे रेगुलर सुबह शाम दोनों टाइम वाटरिंग करिए। और फ्रेंड्स, अब हमारा नेक्स्ट प्लांट है ये डिफिनबेचिया का प्लांट। ये 100 परसेंट इंडोर प्लांट होता है। अगर आप इसे आउटडोर रखते हैं तो आउटडोर में अगर इन्हें बहुत तेज़ धूप लगती है तो इससे इनके प्लांट पूरी तरह से ख़राब हो जाते हैं। बट आप जैसे ही इसे इंडोर में रखते हैं तो इनकी लीफ फिर से वापस आ जाती हैं। तो इस तरह से आप इसकी केयर कर सकते हैं। इसकी लीव्स बहुत ही खूबसूरत होती हैं और ये देखने में बिल्कुल एक वेरीगेटेड प्लांट की तरह लगता है। बट इस प्लांट की एक और ख़ासियत है जिससे आप अपने बच्चों को ज़रूर बचाएं। इस प्लांट में थोड़ा पॉइजन होता है जिसकी वजह से ये थोड़ा जहरीला प्लांट माना जाता है, इसलिए आप अपने बच्चों को, अपने पेट्स को इस प्लांट से थोड़ा दूर रखें। इस प्लांट को आप इंडोर में ही रखिए। और इस प्लांट की मिट्टी बनाने के लिए आप हर तरह के सॉइल का यूज़ कर सकते हैं। और फ्रेंड्स, इस प्लांट को बहुत ज़्यादा वाटरिंग की या बहुत ज़्यादा केयर की ज़रूरत नहीं पड़ती, तो इसमें आप बहुत ज़्यादा ओवर वाटरिंग ना करें। इस प्लांट में आप तीन से चार दिन में भी वाटरिंग कर सकते हैं, इससे इसको कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। बट अगर आप इसमें रेगुलर वाटरिंग करते हैं तो ये प्लांट बहुत ही जल्दी गल के ख़राब हो जाएगा।
तो फ्रेंड्स, अब मैं आपको अपना दूसरा प्लांट दिखाती हूँ और इस प्लांट का नाम है एस्पेरेगस फर्न। फ्रेंड्स, ये प्लांट मैंने सिक्सटी रुपीज़ में परचेज़ किया है और ये प्लांट मुझे लेके बहुत ही अच्छा लगा क्योंकि ये प्लांट अपने आप में ही एक पौधे की तरह, एक पेड़ की तरह दिखता है। तो इस प्लांट को मैं एक बोनसाई के रूप में क्रिएट कर सकती हूँ, इसलिए ये मुझे बहुत ही प्यारा लगा। और अगर बात करें इसकी केयर की तो फ्रेंड्स, ये प्लांट बहुत ज़्यादा गर्मी में भी रह सकता है और इसे आप ठंडी के टाइम में भी बहुत आसानी से रख सकते हैं। अगर आप इसे पाँच से छः घंटे वाली धूप में रखते हैं तो इससे इसको कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। और इस प्लांट को आप किसी भी तरह की मिट्टी में लगा सकते हैं और इसे बहुत ज़्यादा किसी खाद की भी ज़रूरत नहीं पड़ती, फिर भी ये अच्छे से ग्रोथ करता है। और बात करें इसकी वाटरिंग की तो फ्रेंड्स, इसे आप सुबह शाम दोनों टाइम वाटरिंग इसमें कर सकते हैं। बट अभी विंटर टाइम है तो इस टाइम में आप इसमें दिन में एक बार या दो दिन में एक बार पानी दीजिए तो अच्छा रहेगा।
और फ्रेंड्स, अब मैं आपको अपना नेक्स्ट प्लांट दिखाती हूँ। ये देखिए, ये है बेंगलोरी क्रोटॉन का प्लांट। ये बहुत ही खूबसूरत लीव्स वाले प्लांट होते हैं और ये मुझे एट्टी रुपीज़ में मिला है। इसकी लीव्स इतनी खूबसूरत और कलरफुल होते हैं कि ये बहुत ही प्यारा प्लांट लगता है और ये इंडोर प्लांट होता है, बट आप इसे दो से तीन घंटे वाली धूप वाली जगह पे रखिए तो ये और भी अच्छा कलर देता है। इसके कलर बिल्कुल और भी अच्छे से निखर जाते हैं। और फ्रेंड्स, बात करें इसके सॉइल की तो फ्रेंड्स इसे मॉइस्चर वाले सॉइल पसंद है, इसलिए आप इसके सॉइल मिक्स में वेल ड्रेन्ड मिट्टी का यूज़ करिए और इसमें आप कंपोस्ट खाद का भी यूज़ करिए जिससे कि ये और भी अच्छे से ग्रोथ करेगा। और बात करते हैं इनकी वाटरिंग की तो फ्रेंड्स इस प्लांट को मॉइस्चर पसंद है, इसलिए आप इसमें टाइम टू टाइम पानी देते रहिए। समर के टाइम में आप इसमें सुबह शाम दोनों टाइम पानी दे सकते हैं, बट अभी विंटर टाइम चल रहा है तो विंटर टाइम में आप इसे रेगुलर एक टाइम ही पानी दीजिए, बहुत रहेगा इसके लिए। और फ्रेंड्स मैं एक बात और बताना चाहती हूँ, मैं जिस भी प्लांट के लिए एक टाइम विंटर टाइम के लिए कह रही हूँ तो एक टाइम कहने का मतलब कि थोड़ा कम पानी, रेगुलर एक टाइम में कम पानी दीजिए। अगर आप दो दिन में तीन दिन में देते हैं तो थोड़ा ज़्यादा पानी दे सकते हैं। और फ्रेंड्स अब चलिए मैं आपको अपना दूसरा प्लांट दिखाती हूँ। ये देखिए फ्रेंड्स, ये है एप्पल बेर का प्लांट। ये मुझे हंड्रेड रुपीज़ में मिला है। फ्रेंड्स इसे एप्पल बेर इसलिए कहते हैं क्योंकि इसके जो बेर हैं वो काफ़ी बड़े-बड़े एप्पल की तरह हो जाते हैं, इस वजह से इसे एप्पल बेर बोला जाता है। फ्रेंड्स मुझे नर्सरी वाले ने बताया था कि इस बेर के प्लांट में बहुत सारे बेर एक साथ निकलते हैं, तो इसलिए मैंने इस बेर के प्लांट को लिया है। ये बहुत ही अच्छा बेर का प्लांट है। अभी तक मेरे पास कोई भी बेर के प्लांट नहीं थे, इसलिए भी मैंने इसे लिया है। फ्रेंड्स इस बेर के बारे में मुझे नर्सरी वाले ने और भी बहुत सारी चीज़ें बताई, जैसे कि ये प्लांट आप किसी भी जगह इस प्लांट को लगा सकते हैं, चाहे इसे धूप, तेज़ धूप भी मिले तब भी ये वहाँ पे एडजस्ट कर लेता है, या हल्की धूप वाली जगह पे भी ये आराम से रह सकता है। इसलिए मैं इस बेर के प्लांट को अपने नीचे वाले गार्डन में लगाऊंगी, जहाँ की पहले से ही मैंने आपको पपीते का प्लांट और भी बहुत सारा प्लांट दिखाया था, तो उसी जगह पे मैं इसे भी लगाऊंगी। तो अब मैं आपको अपना नेक्स्ट प्लांट दिखाती हूँ। फ्रेंड्स ये देखिए, ये वन के जी अमरूद का प्लांट है। ये मुझे हंड्रेड रुपीज़ में मिला है। इस प्लांट का नाम ही वन के जी अमरूद का प्लांट है क्योंकि इस अमरूद के प्लांट में काफ़ी बड़े-बड़े अमरूद के फल होते हैं। मेरे पास ऑलरेडी दो अमरूद के प्लांट पहले से ही हैं, और जिसमें कि एक में काफ़ी छोटा और एक में बहुत बड़े-बड़े अमरूद होते हैं, पर वो अच्छे अमरूद की उनकी क्वालिटी नहीं है, इस वजह से मैंने इस अमरूद के प्लांट को लिया। नर्सरी वाले ने मुझे इस अमरूद के प्लांट के बारे में बताया है कि इस अमरूद के प्लांट में काफ़ी अच्छी क्वालिटी का अमरूद होता है, जो कि काफ़ी मीठा होता है और इसके अमरूद भी काफ़ी बड़े होते हैं। तो देखते हैं इसमें किस तरह का अमरूद निकलता है। मैं आगे भी आपको इसका अपडेट देती रहूँगी।
तो फ्रेंड्स, आज की वीडियो में फ़िलहाल इतना ही। मैं आगे भी ऐसे ही क्रिएटिव और जानकारी वाली वीडियोस आपके लिए लाती रहूँगी। और हाँ, मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा, साथ ही बेल बटन को ज़रूर दबाइए ताकि आगे आने वाले वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। Thank you.